सचिन पायलट की कांग्रेस की वापसी पर हुआ बड़ा खुलासा। वहीं दूसरी तरफ राजस्थान में होने वाले मंत्रिमंडल विस्तार पर कई मंत्री होंगे ड्रॉप, इसको लेकर कवायद हुई शुरू। राहुल व priyanka gandhi ने सचिन पायलट को विश्वास दिलाया था कि उन्हें लेवल प्लेइंग फील्ड मिलेगी। तर्क ये भी है जो विधायक पायलट के कोटे में मंत्री बने थे पर फिर मुख्यमंत्री गहलोत के खेमे में चले गए थे, उन्हें पायलट कोटा का मंत्री अब कैसे माना जा सकता है, इसलिए उन्हें ड्रॉप किया जाए या मुख्यमंत्री चाहे तो अपने कोटे में उन मंत्रियों को शामिल करें। अगर ये तर्क स्वीकार हुआ तो स्वाभाविक है राजस्थान के मंत्रिमंडल में कई सदस्य ड्रॉप होंगे। इसको लेकर अब दिल्ली आलाकमान पर कवायद शुरू हो चुकी है। ये बड़ा खुलासा हुआ है दिल्ली की एक न्यूज एजेंसी द्वारा। दूसरी तरफ ये भी बताया जा रहा है कि सचिन पायलट को लेकर कांग्रेस आलाकमान कुछ बड़ा निर्णय लेने वाली है। यानी कुल मिलाकर बात की जाए तो सचिन पायलट अपना उप मुख्यमंत्री और पीसीसी चीफ पद गंवा चुके हैं। अब सचिन पायलट को नए सिरे से कौन सा विभाग मिलेगा, सरकार में सचिन पायलट का क्या अहम रोल रहेगा, इसको लेकर कवायद शुरू हो चुकी है। तो दूसरी तरफ ये भी बताया जा रहा है कि सचिन पायलट के साथ साथ गहलोत के वर्तमान मंत्रिमंडल में छह सदस्य ऐसे भी हैं जिनको ड्रॉप करना लगभग तय हो चुका है। उन सभी मंत्रियों पर गाज गिर सकती है जो पायलट खेमे से थे लेकिन अंतिम समय में गहलोत के पास चले गए थे। इसमें सबसे बड़ा नाम promod jain bhaya का भी निकलकर सामने आ रहा है, जो कि दो दिन पहले ही सचिन से उनकी मुलाकात हुई थी। ये मुलाकात इसी मायने से जोड़कर रखी जा रही है क्योंकि सचिन पायलट गुट के द्वारा ही promod jain bhaya का लगातार अपने ही जिले में विरोध हो रहा है, यहाँ तक उनको भ्रष्टाचार का गढ़ भी कहा जा चुका है। दूसरी तरफ ये भी खबर निकलकर सामने आ रही है कि सचिन पायलट के गुट से अब छह नए मंत्री मिलेंगे, जिसमें से हेमाराम चौधरी, दीपेंद्र सिंह शेखावत, सचिन पायलट, मुरारी लाल मीणा, विश्वेंद्र सिंह और रमेश मीणा का नाम भी शामिल बताया जा रहा है। दोस्तों, वीडियो अच्छा लगा तो ज़्यादा से ज़्यादा शेयर और अपनी राय कमेंट बॉक्स में ज़रूर दें। धन्यवाद।